आज हम लौकी की इतनी टेस्टी सब्जी बनाकर तैयार करेंगे। यदि आप इसे एक बार बनाएंगे तो आपके घर में जो लौकी नहीं खाते हैं वो भी लौकी खाना पसंद करने लगेंगे। नमस्ते दोस्तों, स्वागत है आपका Shyam Rasoi में। तो चलिए शुरू करते हैं बनाना। लौकी की ये स्वादिष्ट सब्जी बनाने के लिए मैंने यहाँ आधा किलो लौकी ली है। लौकी को पहले अच्छे से छील लिया था, उसके बाद इसे धो लीजिए और धो लेने के बाद इसे कट कर लीजिए। तो मैंने थोड़े से बड़े-बड़े टुकड़ों में इसे कट कर लिया है, आप अपनी पसंद के हिसाब से इसे काट लीजिए। अब हम लौकी पर थोड़ा सा लाल मिर्च का पाउडर डालेंगे। लगभग मैंने एक चौथाई चम्मच लाल मिर्च का पाउडर डाला है, दो पिंच के करीब हल्दी पाउडर और थोड़ा सा नमक डाल दीजिए। अब हम इन मसालों को लौकी पर अच्छे से मिक्स कर देंगे। अब हम एक पैन लेंगे, इसमें एक बड़ा चम्मच तेल डाल दीजिए और इसे पैन में अच्छे से फैला लीजिए। गैस की फ्लेम को हाई पर रखिए और अब हम ये सारी लौकी इसमें डाल देंगे। पहले हम दो मिनट के लिए लौकी को हाई फ्लेम पर फ्राई करेंगे। इससे लौकी पर एक क्रिस्पी सी कोटिंग आ जाएगी और lauki ki sabji इससे बहुत ही टेस्टी बनकर तैयार होगी। तो इस तरह से लौकी को अलग से फ्राई करके लेंगे तो सब्जी का टेस्ट बहुत ही गजब का आएगा। और ये लीजिए, हमने लौकी को दो मिनट के लिए अच्छे से भून लिया है। अब हम गैस की फ्लेम को मीडियम कर देंगे और लौकी जब तक 80% तक सॉफ्ट ना हो जाए तब तक हम इसे पका लेंगे। तो जब तक लौकी पक रही है तब तक हम एक स्पेशल मसाला बनाकर तैयार करेंगे। हमने मिक्सर के जार में आधा चम्मच जीरा, आधा चम्मच साबुत धनिया, एक इंच अदरक का टुकड़ा, इसे मैंने छोटे-छोटे टुकड़ों में काट लिया है, दो हरी मिर्च ली है और पाँच से छः लहसुन की कलियां ली है। इन सबको हम बिना पानी डाले दरदरा सा पीस कर तैयार करेंगे। आप चाहें तो इसे खलबत्ते में भी तैयार कर सकते हो। तो चलिए मसाला तैयार है। अब हम फटाफट से इसके लिए ग्रेवी तैयार करेंगे। इसके लिए मैंने कढ़ाई में तीन बड़े चम्मच तेल डाला है। जैसे ही तेल गर्म हो जाएगा हम इसमें हींग डाल देंगे। एक चौथाई चम्मच हींग डाला है मैंने। अब हम इसमें ये मसाला डालेंगे जो हमने अभी पीस कर तैयार किया था। और अब हम धीमी आंच पर इस मसाले को तीस से चालीस सेकेंड के लिए भून लेंगे। तो आप इस तरह से मसाला तैयार करके ये lauki ki sabji बनाकर देखिएगा, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनकर तैयार होती है। तो चलिए, हमने मसाले को तीस चालीस सेकेंड के लिए भून लिया है। अब हमने यहाँ दो मीडियम साइज के एकदम बारीक कटे हुए प्याज लिए हैं। प्याज को भी हम मीडियम फ्लेम पर लगभग तीन चार मिनट के लिए भून लेंगे, या जब तक इसका हल्का सा कलर चेंज ना हो जाए और प्याज पूरी तरह से सॉफ्ट नहीं हो जाता है। प्याज हमारे एकदम बढ़िया से सॉफ्ट हो गए हैं। तो अब हम गैस की फ्लेम को एकदम लो पर कर देंगे और इसमें सारे सूखे मसाले डालेंगे। हमने यहाँ एक चम्मच धनिया जीरा पाउडर लिया है, एक चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च का पाउडर लिया है। इससे हमारी ग्रेवी का कलर बहुत अच्छा आएगा और ये तीखी नहीं होती है। और आधा चम्मच हल्दी पाउडर डाल दिया है। इन मसालों को भी अच्छे से भून लेते हैं। इसमें चार से पाँच चम्मच पानी डाल दीजिए और अब मसालों को तब तक भून लीजिए जब तक कि मसालों के किनारों से तेल अलग नहीं हो जाता है। तो इसे हम मीडियम फ्लेम पर कंटिन्यू चलाते हुए अच्छे से भून लेंगे।
और ये देखिए मसाला हमारा एकदम अच्छे से भुन गया है। आप देख सकते हो इसके किनारे से तेल अलग होने लगा है। अब हमने यहाँ दो टमाटर को कद्दूकस करके लिया है। टमाटर को अच्छे से मिक्स कर दीजिए और टमाटर डालने के साथ ही नमक भी डाल दीजिए। तो मैंने पूरी सब्जी के हिसाब से इसमें नमक डाल दिया है और अब हम टमाटर को तब तक भुनेंगे जब तक कि इसका पानी पूरी तरह से नहीं सूख जाता है। तो जब तक टमाटर भुनता है हम यहाँ पर लौकी को भी देख लेते हैं। मैंने बीच में इसे दो से तीन बार चला दिया था और लौकी हमारी 80 टू 90 परसेंट सॉफ्ट हो चुकी है और आप देख सकते हैं एकदम क्रिस्पी सी भी दिख रही है। तो चलिए अब हम गैस की फ्लेम को बंद कर देंगे। ये देखिए लौकी एकदम ताज़ी थी तो ये जल्दी सॉफ्ट हो जाती है। यदि फ्रिज में रखी हुई लौकी होगी ना दो तीन दिन पुरानी तो उसे सॉफ्ट होने में टाइम लगेगा। और ये देखिए हमारा इधर टमाटर भी अच्छे से पक गया है, इसका सारा पानी सूख गया है। अब हम इसमें एक छोटा चम्मच भुनी हुई कसूरी मेथी डालेंगे और एक चम्मच मैं यहाँ किचन किंग मसाला डाल रही हूँ। इससे सब्जी का टेस्ट बहुत अच्छा आएगा। आप इसकी जगह सब्जी मसाला या गरम मसाला भी ले सकते हो। अच्छे से दोनों मसालों को मिक्स कर दिया है और अब हमने यहाँ पर ली है तीन टेबलस्पून दूध की मलाई। जो हमारे घरों में दूध आता है उसे गर्म करने के बाद जो ऊपर लेयर आती है ना, उसका हमने इस्तेमाल किया है। आप इसकी जगह फ्रेश क्रीम का इस्तेमाल भी कर सकते हो। यदि आपको ये दोनों ना मिले तो आप इसमें तीन टेबलस्पून ताज़ा दही भी डाल सकते हो, पर दही ताज़ा इस्तेमाल कीजिएगा, खट्टा नहीं। इसे अच्छे से मिक्स कर दीजिए। फ्रेंड्स, आप ये मलाई डालकर देखिएगा, मतलब इस सब्जी का जो टेस्ट है वो एकदम नेक्स्ट लेवल पर पहुंच जाएगा। आपके बच्चे इस सब्जी को पूरी चट कर जाएंगे। और ये देखिए मलाई एकदम बढ़िया से मिक्स हो गई है। तो बस अब हम इसमें ये फ्राई की हुई सारी लौकी डाल देंगे। लौकी को मसालों के साथ एकदम बढ़िया से मिक्स कर दीजिए। फ्रेंड्स, आपको देखने से ही समझ में आ रहा होगा कि ये सब्जी कितनी ज़्यादा टेस्टी बनकर तैयार हुई है। और ये लीजिए हमने मसालों को लौकी के साथ अच्छे से मिक्स कर दिया है। अब हम इसमें डालेंगे गरम पानी। तो फ्रेंड्स, मैं इसे बहुत ज़्यादा ग्रेवी वाला नहीं बना रही हूँ, इसे मैं एकदम लटपटे से मसाले वाली लौकी बनाकर तैयार कर रही हूँ। ये देखिए, आप अपने पसंद के हिसाब से कम ज़्यादा पानी इसमें डाल सकते हो और इसे अच्छे से मिक्स कर लीजिए। तो चलिए सारी चीज़ें अच्छे से मिलजुल गई हैं। अब हम गैस की फ्लेम को मीडियम टू लो पर कर देंगे और इसे ढक कर लगभग छः से सात मिनट के लिए पकाएंगे या जब तक लौकी सॉफ्ट ना हो जाए। तो देखिए छः सात मिनट के करीब हो गए हैं और फ्रेंड्स हमने जो इसमें मलाई डाली थी उसने भी अपना फैट रिलीज़ कर दिया है और ये हमारी सब्जी बनकर तैयार हो चुकी है। लौकी हमारी पहले से ही सॉफ्ट थी तो इसे पकने में और बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। अब हम इसमें बारीक कटा हुआ हरा धनिया डाल देंगे, इसे मिक्स कर लेंगे और ये हमारी सब्जी बनकर बिल्कुल तैयार है। आप इसे सिंपल रोटी, पराठा किसी के भी साथ सर्व कीजिए, पर एक बार ज़रूर बना के देखिएगा, इसका टेस्ट बहुत ही गजब का है।
तो फ्रेंड्स, recipe कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और ट्राई करने के बाद अच्छी लगे तो इसे लाइक शेयर कीजिएगा। साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ बेल आइकन प्रेस कर दीजिएगा ताकि हमारे आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके।